नमस्कार, समाचार इंडिया में आपका स्वागत है। जहां रुड़की रुड़की का चुनाव, जहां पर दंगल की तरह लड़ रही राजनीति, आप देख रहे हैं हर प्रकार से होने वाली राजनीति में एक घबराहट है। लेकिन उसी बीच हमारे साथ कुछ छात्र हैं, वो मिले हैं हमें एक कार्यक्रम में, जहां पर Bhartiya janta party का एक कार्यालय है। यहाँ पर जो ये लोग हैं ये थिएटर के लोग हैं और एक प्रकार से चुनाव का एक दायरा बनाने के लिए यहाँ पर आए हैं, दिल्ली से आए हैं। क्या नाम है सर आपका?
आ, जी, हमारा नाम पुनीत कुमार है और हम दिल्ली से आए हुए हैं।
अच्छा, आप क्या करने आए हैं रुड़की में?
दरअसल हम यहाँ प्रमोशन के लिए आए हुए हैं क्योंकि इस बार जो चुनावी माहौल चल रहा और डॉक्टर संजय सिंह खड़े हैं, वो हमारे बड़े करीबी करीबी हैं और काफ़ी अच्छा काम करते हैं। Bhartiya janta party से बहुत सालों से जुड़े पड़े हैं।
आप क्या थिएटर से हैं, कहाँ से हैं?
आ, हम थिएटर से बेसिकली बिलोंग करते हैं।
अच्छा, कितना समय हो गया आपको थिएटर करते करते?
आ, हमें करीब पाँच छः साल हो गए।
थिएटर करने में मज़ा आता है?
मज़ा आता है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा मज़ा आता है और एंजॉय भी करते हैं, काम भी करते हैं।
काम भी करते। आपका नाम क्या है मैम?
मेरा नाम निशा है और मैं भी थिएटर आर्टिस्ट हूँ। मुझे लगभग दस से बारह साल हो गए थिएटर करते हुए। और जैसे कि आप सवाल पूछना चाहते हैं कि थिएटर करने से क्या होता है, तो थिएटर करने से आपको बताना चाहूँगी कि जो व्यक्ति थिएटर से जुड़ता है उसकी मानसिक सोच बिल्कुल अलग हो जाती है, क्योंकि वो एक अलग विचारधारा से हर निर्णय ले सकता है, हर चीज़ को सोच सकता है। और इस समय हम रुड़की में आए हुए हैं बीजेपी पार्टी को सपोर्ट करने, बीजेपी के लिए प्रचार कर रहे हैं। जो यहाँ पे रुड़की में मेयर के पद के लिए मयंक गुप्ता जी लड़ रहे हैं, तो हम उनको पर्सनली सपोर्ट कर रहे हैं। साथ ही साथ उनके जो चालीस प्रत्याशी लड़ रहे हैं, जैसे कि आप देखना चाहेंगे यहाँ पे डॉक्टर संजय सिंह है, हम उनको भी सपोर्ट कर रहे हैं। तो हमारा पूरा सपोर्ट बीजेपी पार्टी को है, क्योंकि बीजेपी ने पिछले बीते वर्षों में आप सभी जानते हैं बहुत कार्य करे हैं, इंडिया को एक नया लुक दिया है, डिजिटल इंडिया बनाया है। साथ ही साथ बहुत सारी, अगर उन्होंने अपर लेवल पे वर्क किया तो उन्होंने ग्राउंड लेवल पे भी वर्क किया है। उन्होंने बहुत सारी योजना चलाई, बहुत सारे गांव शहरों में हर तरह की योजनाएं चलाई है।
तो आप जो जा रहे हैं मोहल्ले वाले क्षेत्र में जा रहे हैं, तो क्या क्या योजना का प्रचार आप कर रहे हैं लोगों के सामने?
जी, बताना चाहूँगी बिल्कुल कि हम जो कर रहे हैं, जैसे कि आपने सुना होगा कौशल विकास योजना, दूर दूर गाँव में जहाँ भी हमारी माताएं बहनें किसी भी कारणवश अशिक्षित रह जाती है, पढ़ाई लिखाई नहीं कर पाती, लेकिन हुनर होता है सब में, तो कौशल विकास योजना के अंदर बहुत सारे गवर्नमेंट ने कोर्सेज निकाले, उनको सिखाया जाता है, ट्रेनिंग दी जाती है, आफ्टर that उनको काम रोजगार दिया जाता है।
या जिनके पास पढ़ने के लिए पैसे ना।
और उज्ज्वला योजना बताऊंगी, आपने देखा होगा कि गांव के अंदर अभी भी कई कई जैसे रहते थे कि लोगों को सांस की दिक्कत, खासकर महिलाओं को जो चूल्हे पे खाना बनाती थी, लेकिन बीजेपी सरकार आने के बाद इस मुद्दे को उठाया गया, सिलेंडर प्रोवाइड कराया गया, सब्सिडी प्रोवाइड की गई। तो ये सब चीज़ें अगर देखो तो बीजेपी सरकार ने, चाहे महिला हो, पुरुष हो, बच्चा हो या वृद्ध हो, उसने बीजेपी सरकार ने हर किसी के लिए सोचा और हर किसी के लिए कार्य किया, बच्चों के लिए बहुत सारी चीज़ें की है। और यहाँ पे मेयर के पद पे जो हमारे मयंक गुप्ता जी, उन्होंने भी ये दिया है, उनका वादा है कि अगर वो जीतते हैं तो यहाँ पे वो पुस्तकालय खुलवाएंगे, ओपन जिम खुलवाएंगे और ऐसी बहुत ही तमाम सारी चीज़ें जो जनता के लिए करेंगे।
थिएटर की दुनिया से आए राजनीति में प्रचार के रूप में दिखाई दे रहे हैं। एक हमारे साथी हैं, थिएटर के हैं लेकिन थोड़े मजाकिया भी हैं। क्या नाम है सर आपका?
तो मेरा नाम संदीप राठौर है।
अच्छा, उत्तराखंड कैसा लगा आपको, रुड़की कैसा लगा?
हाँ, रुड़की बहुत अच्छा। मैं तो सोच रहा हूँ यहाँ पे यहीं बस जाऊँ, मैं घर ले लूँ ना।
तो शादी इधर ही करा दें आपकी?
हाँ बिल्कुल करा दूँ ना।
अच्छा, एक सवाल है मेरा आपसे, यहाँ की राजनीति में क्या लग रहा है आपको?
हाँ
आप दिल्ली से आए हैं, थिएटर से आए हैं, तो यहाँ की राजनीति में आप आ रखे हो, देख भी रहे हैं आप किस प्रकार से राजनीति की जा रही है, क्या लग रहा है आपको?
जी। नहीं, राजनीति किस प्रकार से की जा रही है वो सब बात अलग है, लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है कि ये सिर्फ मोदी जी का ही हल्ला है।
मोदी जी का हल्ला है।
हाँ।
देखिए, आप राजनीति जिस प्रकार से हो रही है वो देख रहे हैं लोग, और मोदी जी की जितनी तारीफ कर रहे हैं वो आप खुद सुन रहे हैं। एक हमारे साथ में लड़की है और थिएटर कर रही है साथ में, क्या नाम है आपका?
सर गुलशन।
गुलशन जी, एक बात बताइएगा आप, कितना समय हो गया आपको थिएटर में?
अभी तो मुझे मेरा तो स्टार्टिंग पीरियड है अभी मुझे।
अभी स्टार्टिंग है आपकी।
हाँ, वन ईयर वन ईयर हो गया है।
अच्छा, आप यहाँ पर रुड़की में आए हैं, रुड़की के लोग कैसे लगे आपको?
यहाँ के लोग अच्छे हैं काफ़ी।
काफ़ी अच्छे हैं।
हाँ जी।
उत्तराखंड का नाम है कहीं? दिल्ली वालों को क्यों जब छुट्टियां पड़ती दिल्ली पूरा उत्तराखंड आ जाता है।
उत्तराखंड। नहीं, बे, बेसिकली मैं मैं भी
बेसिकली ये बिलोंग ही उत्तराखंड से करते हैं,
अच्छा, उत्तराखंड से ही करते।
उत्तराखंड से ही हूँ ना, इसीलिए।
अच्छा, कहाँ से हैं आप?
मैं जिला चंपावत।
चंपावत से हैं, तो ये तो हमारी शान है।
जी।
तो आप एक बात बताइए, यहाँ यहाँ की राजनीति की उत्तराखंड ऐसा राज्य है, राजनीति का उतार चढ़ाव बदल देता है, कभी कांग्रेस कभी Bharatiya janta party,
Bharatiya janta party.
अ,
तो यहाँ का कैसा लग रहा है रुड़की का?
अ, यहाँ का भी सेम ही है, मतलब ठीक ठाक ऐसा ही है।
लेकिन हमने जहाँ तक देखा Bharatiya janta party का कुछ ज़्यादा ही हल्ला हुआ पड़ा है हर जगह, जहाँ भी जाओ Bharatiya जनता पार्टी, Bharatiya जनता पार्टी। यहाँ के जो लोग मतलब जो जो लोअर लेवल के लोग भी वो Bharatiya जनता पार्टी, सबके मतलब ज़बान पे एक ही नाम है Bharatiya जनता पार्टी। शायद सरकार मतलब नीचे लेवल से बिल्कुल काम कर रही है ऊपर लेवल तक, इसलिए शायद गरीब छोटे बच्चों से लेके गरीब बच्चों से लेके मतलब नीचे तबका ऊपर तबका सबके ज़बान पर एक ही नाम है Bharatiya जनता पार्टी। तो इस बार भी वोट <laughs> मुझे जहाँ तक लगता है कि Bharatiya जनता पार्टी ही लेके जाएगी और हमारी बेस्ट विशेष भी Bharatiya जनता पार्टी के साथ है। बहुत बहुत धन्यवाद।
पहाड़ की राजनीति से लेकर पलायन तक, हरिद्वार की गंगा बहती रुड़की के बीच आपने देखा है। और जो ये लड़की है उत्तराखंड की और दिल्ली से लोग आए थिएटर के, वो प्रचार किस खूबी से कर रहे हैं वो हम शायद बाद में दिखा सकते हैं अगर मौका मिला तो। आप देखते रहिए समाचार इंडिया, खबर से लेकर असर तक।